नमस्कार दोस्तो सुवागत है आप सभी का हमारे यूरूप चैनल योजना ओनलाइन फोर्यू पर दोस्तो एक बार फिर आपके सामने एक महत्पूर्ण जान कर लेकर हाज रूए हैं दोस्तो आप वदा देखी सरकार दोबारा दस जिलों का नोटिफिकेसन जारी हो चुका है अगर आप भी आगनवाडी के तहट ओनलाइन आविदन करना चाहते हैं या फिर आपके जिले में अभी तक आगनवाडी के तहट ओनलाइन आविदन की प्रक्रिया सुरू नहीं की गई है तो दोस्तो यह जान करें आपके लिए जो सरकार ने दस जिलों का नोटिफिकेसन जारी किया है इसटैब अब इसटैब हम आपको बताने वाले हैं आपकी जानकार ने दें जो सरकार ने नोटिफिकेसन जारी किया है उसमें बतायागा है कि आगनवाडी के तहट चार पदो पर भरती करा जाएगी पहली पहला पद है आपर वहैं आगनवाडी खरे कत्री मीनि आंगनवाडी करेकतरी और दोस्तो आंगनवाडी सहिका और नमबर चार जो है वेह है आंगनवाडी सूपरवाजर सूपरवाजर के पदबे भी online lesson करा जाएंगे लेकिन यह सभी जिलों में मानने नहीं है कुछ जिलों में मानने हैं और वे सूपर्वाइजर के पद पर ओनलाइन नहीं कर सकता है किस तारिक से यहां पर ओनलाइन अवजदन शुरू करा जा रहे हैं अंतिम्ति क्या है यहां कि संपूर्ण करना चाहते हैं और अंगनवाड़ी के तहत ओनलाइन आवजदन करना चाहते हैं तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि वीडियो को सुर्ण से लेके अन्तक जूरूर देखेगा वीडियो को पुरा वाच करें क्योंकि इस टैप हम आपको आज संपूर्ण जानकरे देने वाले ह वीडियो को सरू इन्तक जानकरे करते हैं तो दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और आपको यहां पर संपूर्ण जानकरे देते हैं महिला एवं बाल विकास संस्ता की तरप से एक बड़ा अपडेट जारी हो चुका है इन दोस्तों जो यहाँ पर नोटिपसिन जारी किया गया है उसमें आगनवाडी को लेकर चर्चा की गई है वह चर्चा यह है दोस्तों कि आगनवाडी के तहट जिन जिलों में अभी तक आगनवाडी के तहट ओनलाइन अविधन की प्रिक्रिया शुरू नहीं हुई है उसमें कब से सरकार ओनलाइन अविदन कराने जा रही है आगनवाडी के तैस सूपरवाजर के पदों पर भरती निकली जाएगी और कौन वैक्ती यहाँ पर सूपरवाजर के पद पर अविदन कर सकता है यहनके आपको यहाँ पर संपूर जानकरी मिलने वाली है अब दोस्तों आपो दादेखिए यहमनआ ऐको बताई दिया है कि यहाँ पर चार पदों पर ओन लाइन आविदन कराए जाएंगे आगनवाडी कारेकत्री, मीनि आगनवाडी कारेकत्री, आगनवाडी सहीका और दोस्तो नमबर चार है सूपरवाजर दोस्तो जो यहां पर नोटिफिशन जारी किया गा है वह है क्विए 10 जिलों का किया गा है और जो बाकी के जिले हैं takich उन्हें भी सरकार जल्द ही नोटिफिशन जारी करने वाली है तो दोस्तो आप होता दें किसके तहट 10 जिलों का online अविधन कराए जाएगा वहीं सरकार दोवारा कुछ नियम पते भी निवधारित की गई है तो आप होता दें आंगनवाडी registration करने के लिए अलग अलग पद पर अलग अलग योगेता सरकार दोवारा निवधारित की गई है अगर आप वाके ही आंगनवाडी के तहट online अविधन करना चाहते हैं तो आपको यह जानकरी हसिल करना अती महत्पून है क्योंकि दोस्तों यहां पर अलग अलग पत पर अलग अलग दस्तावे चाहिए होंगे और वहे हम आपको आज विश्तार पूरवक बताने वाले हैं क्योक dope पहले आपको वह सरकार दोवारा नोटीया किया गया है 10 जिले यहां पर 10 जिलों में आगनवाड़ की तहात ओन-लाइन अबजन करने जा रही है नमबर एक पर है आपका अजमेर सबसलिải नहीं है अलवर तो फिर है आपका बंस्वाड़ा सबसलिया नहीं थेया आपका यहां पर 12 और नेश्ट है दोस्तों आपको यहां पर भार मेर तो दोस्तों यह है पांच जोको है नोंके वेयर की जारी किया गई है जोके पांकी ब्रूंप्सक्राइद है आपको बताए आठ मैं से सरकार द्वारा ओनलाइन अविदन शुरू हो जाएंगे आप जो बागी के जिल्ले हैं उनके बारे में आपको बताए जाएगा उससे पहले दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे जो सरकार ने यहाँ पर योग गता निर्धारित की हुई है अगर दोस्तों वारे मातेश्पोर्ड सोसने आचावी 10-22 की हुई हो आसानी आगनवाडी के तहत्त ओं-वारन करना चाहिए तो आपको यहां पर बारवी पास होना चाहिए वहीं अगर आप मेने आगनवाडी के पत पर ओनलाइन अवदन करना चाहते हैं तो आपके पास दसवी पास होनी चाहिए वहीं अगर आप आगनवाडी सहीका के पत पर ओनलाइन अवदन करना चाहते हैं तो आपके पास आठवी पास होना चाहिए अब दोस्तों जो आगे जान कर दी है वह भी आप पंजारी होता है उस तारीक को आपकी नियुनतम जो आयू है वह 21 वर्थ होने चाहिए और जो यहाँ पर अलिक्तम आयू दी गई है वह 35 वर्थ दी गई है यानि कि अगर आप सूपर वाजर के पत्वर ओनलाइन आगन करना चाहते हैं तो आपकी उम्र 21-25 वर्थ होने होने चाहिए वहीं दोस्तों यहाँ पर कुछ SC और ST के बारे में भीचान कर दी गई है अगर आप SC ST की कैटेगरी में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर बताया गया है अधिक्तम आयू में निम्ट परकार के छूट दी गई है आप यहाँ पर देख सकते हैं SC ST वर्थ के के लिए भी हाँ पर 21 से 35 वर्थ के इसमें 5 साल की छूट दी गई है अगर विद्वात लाग सुधा भी ओनलाइन करना चाहती है तो उन्हें 21 से 35 वर्थ के वीच उनकी आयू होनी चाहिए अब जो बागी के जिले हैं दोस्तों वह भी आपको बता देते हैं अब बागी के एक पर है यहाँ पर भिलवाडा नैस्ट है बिका नेर नैस्ट दियागा है यहाँ पर चितोडगड और दोस्तों चूरू और नैस्ट है यहाँ पर धोलपूर तो दोस्तों इन जिलों में सरकार दुवारा जो ओनलाइन अवेदन कराए जाएंगे वह हैं 10 मई से बाद में याँ कि 10 मई से इन सभी जिलों में सरकार दुवारा विज्यापन जारी कर दे जाएगा अब बात आती है दोस्तों कि आपकी जो सुपरवाजर पद है वह कोन व्यक्ति ओनलाइन अवेदन कर सकता है और किन जिलों में यहाँ पर ओनलाइन अवेदन कर पाएंगे आप दोस् जिन जिलों में सुपरवाजर के पदपर वकैंसी खाली होगी यहाँ किसी भी जिले में सभी जिलों में भी हो सकता है दोस्तों और किसी जिले में नहीं हो सकता है तो आप विज्यापन में देख लीजेगा कि आपके जिले में सुपरवाजर के पदपर वकैंसी निकाली कर पाएंगे और दोस्तों यहां पर जिस व्यक्ति ने गर्जुवेशन की हुई है यह वही व्यक्ति यहां पर ओन लाइन आविदन सुपरवाजर के पत्पर कर पाएगा और आपकी जान करें लिए बतादे जो इसमें रेजिस्ट्रेशन कराए जाएंगे वह केवल और केवल मुफ्त करा जाएंगे यानिके ओनलाइन आविदन की आपसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी तो दोस्तो यह तियापके लिए महत्पुन जानकरी आपको है जानकरी कैसे लगी आप हमें कमेंट कर जुरू बताएगा और हाँ अगर आपका इन जिलों में से कोई जिला नहीं है तो आप हमें कमेंट करके अपनी जिले का नाम अपना नाम जरूर सैंट कर दिएगा और दोस्तो अगर आगनवड़े के तहत आपकी कोई भी समस्या है कोई भी सवाल है तो आप हमें sided comment के जरिये सवाल कर सकते हैं हम आपके comment का जवाब जरूर देंगे तो दोस्तो मिलता है पुनाइसट वीडियो में अगर आपने हभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है वीडियो को लाइक करें जैसे आधा शियर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें बैल आगए उनको प्रेस करें तके आने वाला नोटिविशन सबसे पहले आपको मिल सकें दोस्तों मिलता है पुना इसे वीडियो में एक अच्छी जानकार के साथ जब तक के लिए जैहिन जभारत घर रहिए सुरक्सित रहिए